आज का प्रेरणा पाते अंत भीतर बैठ बहता अंतहीन प्रवाह। आप भीतर झांकिए, भीतर देखिए। हम बाहर रहने के बहुत अभ्यस्त है। पांच इंद्रियों के सुख खुली आंखों से देखते हैं, वो हमारा बहुत अभ्यास है। वो आज का नहीं है, जन्म जन्मांतर का अभ्यास है कि हम इंद्रिय सुख देखते आए हैं, भोगते आए हैं। लेकिन आप थोड़ा भीतर तो झांकिए कि भीतर जो झरना बह रहा है वह अंतहीन है, वह द्रौपदी का चीर है, वह अजर है, अमर है, वह अविनाशी है, वह कभी भी समाप्त होने वाला नहीं है। तो भीतर अंतहीन प्रवाह क्या चल रहा है? अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत शक्ति और अनंत सुख का प्रवाह चल रहा है। तो उस प्रवाह को पहचानिए, उस प्रवाह को देखिए, उस प्रवाह को जानिए। उसके लिए बाहर कहीं नहीं जाना है, किसी यात्रा पर नहीं जाना है, कोई खर्च नहीं करना है, कोई साधन नहीं बिठाना है। आपको दृष्टि विज्ञान करना है। हम क्या बताते हैं आपको, ऐसा फॉर्मूला दिया है कि दृष्टि विज्ञान में करना कुछ नहीं है। आप कहोगे कि हम क्या क्या करें, हम जो है टीले लगावें कि टीकी लगावें, उपासना करें कि वो सामान लाएं, वो सब, हम कोई भी क्रियाकांड नहीं कहते। हम तो कहते हैं कि सब छोड़ो। दृष्टि विज्ञान का मतलब एहसास करो, अनुभव करो। जो भीतर झरना बह रहा है उसका अनुभव करने की बात कहते हैं, क्योंकि हंड्रेड परसेंट अनुभव, तीन सौ साठ डिग्री का अनुभव है, वह केवल ज्ञान है। वह आपको परमात्मा बनाएगा। वह आपके इस शरीर को जो है औदारिक शरीर ही परमात्मा बनता है, इस शरीर को परमात्मा बनाएगा। तो हम आपसे कहना चाहते हैं कि भीतर जो अनंत सुख का खजाना बह रहा है उसको पहचानो, उसको पहचानो के तो धन्य हो जाओगे। उसको पहचानते पहचानते आप स्वयं प्रभु, स्वयं ईश्वर बन जाओगे।